क्या भारतीय क्रिकेटर मोहम्मद सामी और हसीन जहां की जोड़ी सचमुच टूटने वाली है? क्या हसीन जहां के सामी पर लगाए गए इल्ज़ाम शत प्रतिशत सही है या फिर कर लिया था उसी वक्त समी ने अपने दुर्भाग्य के साथ किस्मत का फैसला, जब उसने एक तलाकशुदा अधेड़ उम्र की महिला से कर ली थी शादी। कल तक भारतीय तेज तेज गेंदबाज मोहम्मद सामी जिन्हें पाकर फूले नहीं समा रहा था, क्या आज वही हसीन जहां सामी के लिए बन गई है सर का दर्द? क्या सामी का Cricket कैरियर यहां से होने वाला है ख़त्म? क्या बीसीसीआई सामी को दिखाएगी हसीन जहां के लगाए गए आरोपों पर बाहर का रास्ता? तो वहीं ले लिया है घटना ने एक नया मोड़ और पाकिस्तानी फैन अलिसबा आई है सबके सामने और उसने खुलकर की है वकालत सामी के पक्ष में। हसीन जहां के लगाए गए सारे इल्ज़ामों को लिस्बा ने बताया बेबुनियाद और मनगढ़ंत। लिस्बा ने कहा, हम सामी की सिर्फ एक दोस्त हैं और उनसे सिर्फ मेरी एक दोस्ती के नाते चैटिंग हुई थी और बाकी कुछ नहीं। मामले में सच्चाई चाहे जो भी हो, लेकिन क्रिकेटरों की ये पुरानी कहानी है कि उनका दिल हमेशा कभी इस पर कभी उस पर आता रहता है। तो वहीं कौन सी दूध की धुली है हसीन जहां, जिसे ज़मीन से आसमान पर ले गए सामी एक चेयर लीडर्स और तलाकशुदा महिला से शादी करने का क्या यही मिला है सामी को सिला? अगर हसीन जहां की सारी बातें सच्ची हैं तो फिर क्यों हुआ उनका उनके पहले पति से तलाक? बहरहाल हसीन जहां ने अलिसबा के साथ साथ सबनाश, मावी, अंकिता और मंजू नाम की कई लड़कियों के साथ सामी के अफेयर होने की बात मीडिया में रखी है। क्या सामी ने एक मामूली चेयर लीडर्स को अपने घर की रौनक बनाकर गलती की थी या फिर सामी खुद में है बहुत बड़े गलत इंसान? बहरहाल मामला चाहे जो भी हो, इतनी गर्माहट बढ़ गई है कि अब सुलह होने का अंदेशा बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। वहीं बीसीसीआई ने भी अपने कड़े रुख इख्तियार कर लिए हैं। अब देखना है कि शामी और हसीन जहां का फिर से पैचअप।